कैसेते आज हम कश्यागैरा आप रिफ्रशेंगनित के प्रिथव पाट समुच्य का दिनगा समुच्य शब्द समुच्य सब्द समु परिभाशत भी हो सकता है आप परिभाशत नहीं जैसे यह आप कहते हैं अच्छे शिक्षक हो का किसी चातर के लिए अच्छे शिक्ष़ नबाद दो नम्बा देती हैं किसी चातर को सिक्ष़ अच्छे लगते हैं किarak्राश में नब can हर रबत वाच्चा लगता हैं किलास में ब्लकुल नपड़य तो किसी बच्चे को वह बल्ले बाद अच्छा लगेगा जो बहुत तेजी से खेलता है सहवाग रिंगी पांटे किसी बच्चे को ऐसे बल्ले बाद अच्छे लग सकते हैं जो बहुत दीरे खेलते हैं तो ऐसे ही अच्छे बल्ले बाद शब्द परिवाशित सम्मू को रूपे जितने भी परिपासे समु हैं उनही को समुच्य कहते हैं जैसे हम कहें कि सब्था की दिनो का समुच्य समेद्धार ला मंग्रवार घुधवार रमासानी Samuelh वो इसका विरोद भी नहीं कर पाएगा तो ऐसे पनिवाजित समुच्य के लिए हैं इस ब्रैकट का प्रियोग करों और इस ब्रैकट के अंदर जो भी अविएव लिखे जाते हैं वो सारे अविएव समुच्य के अविएव कहलाते हैं इने हम एक कॉमा से अलग कर दाए सब्सक्रीओ लिखने का तरीकह है ₹से मजली ब्रैकिट, जिसे हम सेमि कोंड भी गयते है और यह ब्रैकिट लगाने के पाद, इसके बीच में नहाज समय लिख旋 है इस मजली ब्रैकिट सही हम सम्मु को दुरुपित करते हैं मैं है । उह बस लिखते हैं। कुछ संफच्य होते हैं जो पैसे से ही परिवाषी थे का यह वह समुझे हैं एक, दो, टीन, चार, पांच, ऐसी , प्रकर संफच्या कलाती हैं जिने आप न से लेता हैं। दूसरा है पुर्णाग उपर पूर्णाक होते हैं प्राकर संख्या है जीरो और रिलात्मक प्राकर संख्या है यानि दुनिया की सभी ऐसी संख्या है जीरो को भी हम ले लेते हैं तो यह संख्या है पूर्णाक प्राकर संख्या है जीरो को भी हम ले लेते हैं तो यह संख्या है पूर्णाक प्राकर संख्य xp बड़ pick you know कैसे वी उसकते हैं लेकिन Q00 हिस् Boss को सकते हैं इसरे एलिए इस इह इस तो इलिए उप सिय और बलॉब्स किई और यहां आप जाता हैं वास्प की संख्या कैसे होती माुनर नांत से प्रव को समझेern धन पूर्णाउब कों से होते हैं? जीरो, एक, दो, तीम, यह सारे धन पूर्णाउब को कहला है Q फिलस धन परिवर संख्याउब को समुझे धन परिवर संख्याउब को होगी पिवर की दोनों धरातों पोने चाहिए और Q सुनने नहीं होना चाहिए में5 दल वास्तेव संक्याओं का समुझचे द्न पूर न हंकों में Co Mat K सब्सूर नहीं करते हैं आ Nvidia redma from think are up ah का समुझे जो zero होगी जो जो जिलो से बढ़ी है और अरंद से छोटी जिलो में एक इसी राची है जो लाट होती है और पिमstorm होती है यह और आखनी miejनस होती है जिलो लाट होता है और नाही इररात्मिद होती है समुच्य का नाम अंग्रेजी के बड़े अक्षर से लिखा जाता है हम देख रहे हैं यहाँ पर सारे अंग्रेजी के बड़े अक्षर यह fix हैं इनका प्रियोग हम समुच्य के नाम में नहीं करेगे क्योंकि यह पहले से ऐलाट हो चुका है इंड पराकिते शंख्याओं को आलाट हो चुका है यसा हम इनाचरनल नभर कहते हैं जेट वोनांगो यहां पर हमने लिखा नहीं है i.e.e world candidate प्रश्चा यहां प्रुण अन्य है पूल नंबर को रिपिस्टाट है पूर्व संख्याव का समुच्च को निरूपित करने की विदिया क्या है समुच्च को निरूपित करने की दो विदिया है रोस्टर या साढ़ी बद रूप या समुच्य निर्माण यहा पर हम आपको ढूरों की थोड़ी सी जलग दे चुके हैं यह रोस्टर या सार्णि बदरूप करलाता है और इस सामुझित रेख्षा रूप destra वो स junior को Consider रूप को समुछ 하지만 रूप में बनते हैं और समुछर निर्माइद रूप में बदलते हैं कि ये एक 2.. 1.. 4.. 9..16.. इसे तरह से हमने एक समुछ बनाया जिसका नाम दूई को पैंट então कि इससे कि इसको अगर मैं समुच्ष निर्माय रूट पे लिखूँ तो क्या तरीका होगा बी相 Arya को व्राइबार एक स्लय को बताएंगे था तो pretending यानि जो n होगा वो 1,2,3,5 होगा तो हम देख रहे हैं यहां पर आप 1 रखिए 1 का वर्ग 1, 2 रखिए 2 का वर्ग 4 क्योंकि अवियर जो है वो x के है सारे अवियर एक्स है और x को हमने इस परिवाशित किया है तो अगर x लिखकर हम x को परिवाशित कर दें यह विजित प्रिवाशित कर देख लिखना है तो आप इसे किसना से लिखें है ब बरावर x की तरहें प्लस परिवाशित किया है और बता चुक्त आए कि n पूर्णाख है यह इसने काया n विलंग 2z अब पूर्णाख तो मुह सारे हो सकते है मानिस और से प्लस और से बीच में निगट पांचता ज़रा तो आप देखना है कि इस परिभाशत हमने से इस बिगाल किआ है कि इस से इसका निर्मान हो रहा है और इससे इस तरह के सवाल आपके एक्जाम में आते हैं that प्रोश्टर रूप में सवाल लिखा होगा और समुच्य नमांड रूप में आपसे लिखा लिए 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 तो इसे लिखने हैं तरीका N ब्रैकेट एक चार N का मतलब मतला है cardinal number, cardinal number मतला समुच्च में अभयव की संख्या, कितने अभयव हैं इसमें 4 हैं, cardinal number अभयव है, नीचे हमने दूसरा समुच्च लिखा है, 1,2,3,4,5 अभयव है, cardinal number इसका 5 है, यहां हम देखे, data dash लगा दिया है, और यहां पर इसके जो अभयव हैं, वो 1,2,3,4 पूरे गिने जा सकते हैं, यहां 1,2,3,4 आगे dash लगा है, मतलब 25 और आगे अभयव हैं तो ऐसे समुच्च जिनके अभयवव की संख्याओं गिना जा सकता है, आप नहीं सकते हैं, आप परिमिस समुच्च जिनके अभयवव की संक्याओं आप नहीं गिन सकते हैं, कुछ समुच्चे ऐसे होते इसमें अभी अभी नहीं होते एक ऐसा सभू बनाई है जिसमें कोई अभी अभी ना हो जैसे आप कहें कि ऐसे बच्चों का समुच्चे जो कक्षा 11 में भी पढ़ते हैं और कक्षा 12 में भी पढ़ते हैं और कक्षा 10 में भी पढ़ते हैं यानि ऐसा समुच्च होगा उस समुच्च को हम कहेंगे रिक्त समुच्च यह नल्स है एक और अच्छा सा एजाम्पल ले लेते हैं ऐसे गदे जिनके सिर्फ पर सींग होते हैं ऐसे गदे आपको मिलेंगे जिनके सिर्फ पर सींग होते हैं यानि एक भी नहीं बिलेगा यानि वो कैसा समुच्चे हुआ रिति समुच्चे को हम फाई से लिखते हैं यह भी बिनानी शर्ट है और इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं कि इसमें एक भी समुच्चे नहीं है कि अगर हम कहें पूरी किलास में मान ली जाज कितने बच्चे आए हैं और गरारा बच्चे बैठे हुएए उन कहें इस कक्षा में जरों का समुच्च लेकिन आप तो सम्मनुष्य है एक भी शेह नहीं है इसका मतलब क्या हुआ हुआ हमने का इसका किशा में छात्रों का समुच्य तो यह रिट्ट्स नहीं होगा क्यों कि आपको 12 चात्रिय हम पेठे हुए तो आप समझे रिट्स नहीं का रहते हैं कि जिसमें कोई भी तो इसमें एक भी अव्यम नहीं है रित्समुच्चे के अव्यम को समच्छा होती है शुन आइए अब इस पर अधारे सवालों को बच्चो एक्साइज 1.1 देखते हैं पहला सवाल है एक बरावर एक दो तीन चार पाच्छे यह एक समुच्चे है इसके अंदर जो अव्यम है वह एक से लिकेश है तर आपको और तिस्थान में निशान लगाना है बिलॉंटू यह नॉट बिलॉंटू अव्यम है यह अव्य निशान लाने से पर देखना पढ़एगा पांच एक आविएव यह नहीं तो हम देख रहे हैं पांच ए समुच्चे का आविएव है यानी 5 बिलॉंटू ए 0 , 0 A का अवयब नहीं है यानि 0 not belong to 10 A का अवयब है A में नहीं है समुझ्च में इसका मतलब 10 is not belong to अगर नोपी के रोस्टा रूप में इसको लिखना है ये समुझ्च निर्वान रूप में लिखा है क्या लिखा है कि B एक समुझ्च है इसमें X की तरव आवयब है प्राकिट संख्या है, To 6 से कम प्राकिट संख्या कुन सी होती है? एक, दो, तीन, चास, पांच, के प्राकिट सबसे चोटी एक होती है, एक से चुनुकर लिए 6 से कम 5 होती है, 5 तक पहुंच जाए, सौब के पास की जो भी है इसका रोस्टर रूप आजाएगा एक दो तीन चार पांच इस समुझ्च निर्मार विदी से लिखा था हमने इसको रोस्टर रूप का मदल गया अगला है ए नाम रखा है समुझ्चे का और क्या कहा है इको टिग्नोमेट्री के शब्द से बने सभी इसको उतर दिखते हैं में का सब संदी इसमें को यह उतर दिखते हैं चणा यह सब्सक्राइगा गरें एक यह सद्धर को यहायाmbशिus बने मैं विदो बार अरहा लेगिंगे में आरे कौमर से लग कर देते ह। आई, जी, ओ, एन, ओ, एक बार और आगया, लेकिन लेकिन इसको एक ही बार, एम, ए, टी, आ चुका है, आर, आ चुका है, वाई, ये हमने इसका रोस्टर रूप लेखते हैं, क्योंकि सवाल में कहा था, रोस्टर रूप में लेखे, समोच निर्माद रूप में लेखे, इस वार उसने सवाल हमें रोस्टर रूप में दिया है, और इस रोस्टर रूप को हमें समोच निर्माद रूप में लेखे, तो इसका नाम हम रख लेते हैं, अपने पास से ए, तो जहां N कैसा होगा N को बताना पड़ेगा को आम लगा दीजिए जहां जो है वो बिलॉंग करता है एन को यानि एन जो है वह एक प्राकर्टिक संख्या है उसके बाद आपको केवल 65 तक लेना है यानि एन का वह चार तक होना चाहिए इसके आगे यह भी दिखा दीजिए कि एन जो है वह चोटा है पांच सारी इस्तितिया संतुस्टोगे जिससे इस रोस्ट अगरा सवाज है इसे भी हमें समुच्च नर्माट रोल करें यह कितना है एक चार नौ और दसकर तो आप समझे होंगे यह समुच्चे इसका नाम भी रख देते हैं जो कि समुच्चे करां इसको बड़े अक्षय से रखते हैं इसमें एक्स की तरह आविया भूंगे एक्स क्या होगा एक्स होगा एनका वर्ग एन क्या है एक नेच्छर नंबर और साथ साथ एन का मान 11 से कम है क्युक्ति मैं देखना हूं कि इस रूइप में जो अभ्य में वह एक से लेके दस तक बर गज़ एक कवर नहीं तीन गवर प्राफ करते जाएं या रादर छोटी संख्या एक से दस्त अगा जाएंगे और X के है N का वार जाए N का मान आप यहां पर लगाते जाएंगे और इसके अवियर्भ प्राक्त करते जाएंगे अल्ला सवारे निन्म समुच्यों के सभी अवियर्भ सुची बद्ध केचिये यानि हमें दिया होगा एक समुच्य नर्माविधी में समुच्य और उस समुच्य को हमें लिखना होगा रोच्टरू तो देखते हैं किस तरह का है इसने का X एक विशम संख्या है ए में X की तरह होती है एक होती है ती होती है पांच होती है साथ होती है यह आग होती है इसके वास निकाए कि इसमें X की तरह अवियर्भ है है जहां एकस पूर्णांख है एकस स कवर 4 से चोटा रहे तो एकस का बल चार से छोट चो जता होगा चार से पृस्किसनी के बता लगेगे कि एक एक रहा हो सकता है माइनस ऊक्ता है दो क्यूं लिए हैं यह डाता है कि नी अधिक हैं इस नोद करने से उत्तर चारगे चुटा है यह जैसकर और चार वगहावर हए जो आणिए उनकर और मेंarson Sonra इसके अलावा अगर आपकुछ लेते हैं, तीन या माइनस तीन, तो वह चार से बढ़ा होगा। फिसका मतलब जो उत्तर है मेरा वह एकस उस तरह के एकस हैं, जो इस प्रतिवन को संतुष करते हैं, यह वाले मान। क्यानी सी का मान आ जाएगा माइनस एक, एक, यह ऐसे बखिए MINUS 2 माइनस एक एक दो यह आपने समुच्च नर्माण विदी में दिये गए समुच्च कामान रोस्टर विदी में लेते हैं आई समस्चते समान समुच्च किसे कहते हैं दो समुच्चे समान होंगे, यदि उनके अवयवों की संक्या समान हों, साथ साथ अवयव भी सारे एक दूसरे के समान होंगे, यानि दो समुच्चे A बराबर B तभी हो सकते हैं, जब इनके अवयवों की संक्या समान होंगे, अवयव भी समान होंगे, तो A में जो अवयव हो बढ़ें के साथ सारे किताब में रख़ें इसमें को दूड़ना है कि किसी का क्रम्ह भी परिवतन किया है उन्होंगे इस तरह से समय करना है वो सब आपको हम बढ़क है, वो हम नहीं कराएंगे, आप स्वयम करिएगा उतको. एक्साइज 1.2 रिक्त समुच्चों के उधारे, रिक्त समुच्चे उते हैं जिनके अंतर किसी भी प्रकार का अभियाद नहीं हो, यहां देखते हैं, दोसे भाज्य कर अभियाद जो सकती है? कोई विसम संख्या नहीं है क्योंकि संख्या कहते ही उनको है जो दो से विवाजित होती है और विसम संख्या वो होती है दो से विवाजित नहीं होती है और यह कहला है दो से भार्चे विसम संख्या है तो ऐसी कोई संख्या ही नहीं अस्तित्वी नहीं है इसका आरत यह हुआ रिखत्ण संख्य अर्एकний संख्यां और 10 से बड़ा है कि कोई संख्य ऐसी हो जो साथ बड़ी हो अशसे पांस से चोटी हो साथ से बड़ी हो एसी कोई संख्या परीमित्थ आ परिमित्थ an संद्धा निस समुझ्य को बता कि है है जो कि बता चुक कर दो न y lesum परिमित समुच्च वह हैं जिनके अवयव की संख्या को गिना जा सके और अपरिमित समुच्च वह होता है कि अवयव की संख्या को गिना ना जा सके अनगिना अवयव उसमें हो तो एक्स-क्स के समानतर देखाऊं का समुच्च यह परिमित होगा अगर एक्स-क्स के समानतर सर पलद रिखाएं एकको समांतर केन दिखिजा में किन नहीं सकते सब्सक्राइज वुब थो परीमेट समुच्छ उन संख्या उलका समूच्य True तो पाँंच्य जा कौन वोज और सब्सक्राइए अब हे पंदरar होती है वीज होती है पच्छी से लेखते जैंगे लिखते जाए कहानी लेकिन आप लिखते रहेंगे इस आसङ Michael परिमिस गौचे हैं, हम आपसे कहते हैं साल के महीनों का संँचे तो हम जानते हैं साल में 12 महीने होते हैं जब संबपभचे बनाएंगे जनवरी,- OSMर कॉंबा लगा के लिद दे хват का हूख सब्सक्राइब करते हैं इसका एक कोशन हो कर चुके हैं दूसरा कोशन है क्या हुआ है तो एक आपके पास सब्सक्राइब एगई पास सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करते हैं तो आप देखिए 10 पूर्णाइब चार हो गया दो हो गया जीरो होगा लेकिन उस शब्द का है धन धन पूर्णा मतलब पॉस्टिटिव धनात्मक तो जीरो धनात्मक नहीं होता है तो इसलिए हमारे पास जो इस सेट का रोश्टा रूप के अंदर जो अब यह पाएंगे दो चार्च है अब आप देखें इसके कि अबैप भी इछ समान हो जाएंगे दोनों समुच्चे समान समुच्चे हो जाएंगे आई देखेंगे तो गड़ेति आवश्रभा कैसे लिए गड़ेति आवश्रभा करने के लिए एक्चाम में करेंगे तो दिखाएंगे number of element in a बनों आपस वें मराता है यह number of element in A कितना है? हम देख रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, number of element in B कितना है? यहां देखिए 5, इसके पाद हम चेक करते हैं, यह दोनों बड़ाबरा रहे हैं, इसके पाद चेक करते हैं कि क्या यह है for every, यह जो निशान बनता है, यह एक निशान है for every, यानि पिर्थी एक के लिए, इसका पिर्थी एक के लिए for every, x बिलॉंग करता है a, a में जितने भी अभय बिलॉंग कर रहे हैं, यहां सा हमाँ पता लग रहा है कि यह अभय जो a में बिलॉंग कर रहा था, वही अभय बिलॉंग कर रहा है, बिलॉंग का मतलद जो a का अभय अभय है, वो b का अभय, फिर क्या बिलs जाओ अभय है जो b का अभय अभय है, वही एक का अभय अभय है, वही एक का अभय है, तो हम देखते हैं कि Xin सारे अभय होके लिए लिए अभय अभय है चाहे," douов हो चाहे," चाहण चाहेँ Toby था रहा है, जो सप्समान हो जाइए," जब Summar हो जाएगे," जो आगज रहे बार में की वाल यह निए प्लॉजह्च को भरुजब करें वह नय चुरूजब थे अब कर नुद्यचा थमकcor Rabbit 1-3 हर विकला आवगाल香港 आपड़ी समीव कि नकर नए घौति यानि शौति अब्याब है इसकी परिवाशा जो किताब में दे रखिए तो यह व संच्य कहला तह है इसको लिखने का तरीका में इसको लिखने का तरीका है एसह भी यह लेटा हुआ यह वा भी भू अवह जेकर इसनी कोउख ने कर दके है तोख़ वो अभयाव वो समुच्य छोटां यानि जिदर मुँँ खुला है उदर का जुश्य है उस समुच्य के अभयामों को लेकर उस tiya का निर्मानou है जो जिदर मुँँ बंद है जो दिका है तो एक के समुच्य है इसको बदीदो रूप में कैसे दिखाएंकि यह समुच्य का आप दिये हुए नियमों से, या दिये हुए सवाल से ये सिद्ध करने किसी प्रकार, कि वही X B का भी अवियब है, तो ये सिद्ध हो जाता है कि A सबसेट होगा B, यानि ए उपसमुच्य होगा बीका यह उ सिर्द करने के लिए के वाल आको एवे एक ऐसा व्याव देखना है जो दС ईस और अगर तो वह दोनों से आपस में बराबर हो जाएना यानि यहां से उपसमुच्चियों की साइथा से मैं इस चीज़ और सिद्ध कर सकता हूं अगर मैंने यह सिद्ध कर दिया कि अवयाब बी में हैं तो अगर मैंने यह सिद्ध कर सकता हूं या कह सकता हूं कि ए और बी दोनों समान समुच्चे होंगे तो खुछ सवालों में ये थोड़ा हाय स्टेडी में आप जाएंगे तो अपको मिलेगा यहां भी खोड़ा सा इसका आपको जलग दिख्राएं गए कि दो समुच्चों को समान अगर सिद्गरना है तो उन समुच्चे में से पहले को दूसरे का उप समुच्चे सिद्गरिये और दूसरे को पहले का उप समुच्चे सिद्गरिये तो दोनों समुच्चे बरावन है कहने का अधिगार अपको प्राप्त हो जाएंगा इस पर अधारी सवाल देखेंगे आगे देखते हैं प्रित्ती एक समुच्च्चे ये उप समुच्च्चों को कुछ बोड़े हैं ये हमारी परिमाशा है कि अगर कोई अवयब यह हूं से यहांक इससले बीका है ना कि वही बीकाओ अuga हुगा इसका हाथ क्या हुआ कि ए उप समुच्चे हो जाएगा एक इस नियम से यानि प्रिति एक समुच्चे सुल्म का उप समुच्चे होता है प्रिति एक समुच्चे का रित समुच्चे को उप समुच्चे होता है जान रहे हैं कि किसी समुच्चें के अभयवको लेकर एक Exodus कर RAW तो पते समुच्य के बिना कोई अभयवको समुच्चे को गरेंगे उससे डिक समुच्चे कहते हैं यानि दुनिया प्रिविया के जितने भी समूच्चे हैं, उन सब का रिंग समूच्चे एक उपसमूच्चे होता है, यह पहले सही decided बात है, इसके बात हम देखें उचित उपसमूच्चे क्या होती है, आपर एक नया शब्रियोग वह उचित, उचित को English उचित प्रॉपर कहते हैं, उचित उपसमूच्चे हो जाएगा, यानि A is a proper subset of B, if A is a subset of B and A is not blue, यानि A B का उपसमूच्चे है, और यह पहले से घ्यान प्राप्ते में कि A B के बनावर नहीं है, इसका मतलब होगा A B का उचित उपसमूच्चे होगा, इसके बात आद कि एकल समूच्चे की, एकल समू समूच्चे कहला है, यानि number of element in set A will be 1, यानि उसका कार्डिनल नंबर होगा, इसे जो समूच्चों में अवेवो की संख्या है, वो कार्डिनल नंबर कहला है, फिर आता है अधिस समूच्च, अधिस समूच्चे का आता है super set, जब A B का subset है, तो B और A का क्या संबन्द होगा अधिस समूच्च है, तो B A का क्या होगा, B A का पिताची होगा, इसी में हम देख रहे हैं कि A अगर B का subset है, और इसमें ये बात पहले से हम पताएं कि A B के बराबन है, इलिए ज्यान देने वाली बात है, उस स्थिदी में B A का अधिस समूच्च होगा, B will be super set of A, इसको नहीं देखेंगे, कुछ सवालों नाम इसका प्योग करें, देखें उप समूच्चो के बात जानने के परचाथ हम देखते हैं उप समूच्चो की संख्या कितनी होगा, एक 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 समूच्च्च है, इसके अंदर 2,4,2 हमें, एक B समूच्च्च्च है, इसके अंदर A, B, C एक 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 ए अब हम देखते हैं दो अब दो अब लेकर हम समच्य का निर्माणद करेंगे वह समच्य कोंगों से होंगे यानि हम कर कि अरहने समच्य के अभ्यवgrown से जितने भी संभाव म सब्च्य का निर्माद्र हम ने देखता दो अब्योप से तो इसम अब्यों के संख्या एक दो सैनति जो पितने अले जोग धार तो तीन चार पांट छे साथ आठ और अगर अवयव एक है माली जए एक उप्समच्च पुसंख्या इसमें कितनी आ रही है दो ऐसे यह हमने जब और चार फांट छे लेकर किये तो प्रैक्टिकल हमने देखा ति किसी समुच्च ए में अ कि एक एक प्समुंचों के संख्या जो निकल कर आई वो निकल कर आई दो की घाथ नमबर आफ एलिमेंटिन जैसे यहां पर दो अभी अभेंज में यहां एन्य किसना होगा नमबर आफ एलिमेंटिन नहीं तो उपसमुच्चो के संख्या दो के गात दो यानि चार्ट यह नमब आफ एलिमेंट कितने हैं इसमें इसमें उपसमुच्चो के संख्या कितने होगी यह कितनी है कितनी है तो कितनी हो आप सब्समुच्च ऊंख्या कि 2 संख्या किरू के स्वेह नमें, 2 संख्या वह होकी आप समझ गई होगी यहां पर एक नए चीज निकल कर आ रहे है कि अगर इन जो उपसमुच्चे आए हैं इन उपसमुच्चों को जो एक समुच्चे के उपसमुच्चे हैं इन्हें भी अगर मैं एक समुच्चे बना दूँ यानि किसी दिये गए उप समुच्यों का, किसी दिये गए समुच्य के उप समुच्यों का एक समुच्य, तो उसे हम कहते हैं घात समुच्य, क्या कहते हैं, घात समुच्य, इसे लिखते हैं पावर सैट अफ बी, ऐसे ही इसके जो उप समुच्य चार थे, तो उप समुच्यों समच्य को समच्य को अभियाब मालने के इस समच्य को बनेगा वह समच्य कहला तो जब समच्य को समच्य होतीizer N या number of element N होती है तो फिर किसी घास समुच्चे में अभयव हो कि संग्या क्योंकि अभ ये उप समुच्चे समुच्चे नहीं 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 क्योंकि जब मैंने इने समुच्चे माल लिया तो अभ ये अभयव हो गए किसके अभयव हो गए एक घास समुच्चे तो अगर मैं कम कि दो और पावर सेट ओफ ए इनमें क्या संबंद हो घास समुच्चे के का तो एका घास समुच्चे एक कूप समुच्चों को एक समुच्चे के अंदर बंद दर गे कूप समुच्चों को अभे बना गया प्राप्ट हुआ तो ये दो जो है समुच्चे दो इ इन दोलों के बीच में कोई संब्द ने लेकिन 2 और एक के बीच में संब्द है क्योंकि a का अभयव है तो क्या बन जाएगा और अगर मैं आपसे कहूं कि यह जो दो समुच्चे है जो अव्यव है पावर सेट अवे का यानि दो जो है वो पावर सेट अवे का है लेकिन दो और एक दो का समुच्चे और एक क्या संबंद होगा तो एक दोज का यह समुच्चे बनाए यह का उफसमुच्चे है जो एक अवयब सकतना है, तो यह इसका उफ समुच्चे होगा, इस terminology को अभ्यान से देखे रहा है, जबकि इनके बीच में कोई भी संबंध नहीं होगा, और तो का समुच्चे घास समुच्चे का अवयब है, दो एका अवयब है, लेकिन जो घास समुच्चे का अवयब है, व एका को समुच्चे होगा, यानि अगर मैं ये terminology यूज़ करूं कि इफ एक element है, या ए जो है, वो subset belong करना है घास समुच्चे को, किसका घास समुच्चे, बी का, माल लेतें, ये जो है, वो element है, बी का, यहां से तुरण मुझे पता रग जाएगा, कि ए सबसेट होगा, बी का जिस पर गार इस example मा दर्म निकालूं, तो यहां पर मैं देखना हूँ, ये बी, ये जो है, अवयव है, पी, बी का, लेकिन साथ में ये जो बी element से बना समुच्चे है, ये subset होगा, ठीक, तो किसी समुच्चे के घास समुच्चे का, अगर अवयव हम लेते हैं, तो वो अव सब्सेट होता है, समझे होंगे, बाइबार आप वीडियो को देखेगा, आप तक ये बास पहुंच जाएगे, आगे बढ़ते हैं, विवित पिष्णा वाली में काफी जरूत पढ़ने वाली हैं, ये जो कंसर्टमना आपको बताया है, आप समुच्चे का, आप समुच्चे के परिवाश आप किताप से लिएगे, आए अब हम संख्या रिखा का अध्या करते हैं, हम जानते हैं, जीरो, एक, दो, इसका जन्दो आपने नाइन किलास में भी किया है, काफी विस्तार से इसके वारे माद आपने पढ़ा है, और यहाँ पर अनन्दो किलास, इसके पीछे आएंगे, और यह है, माइनस, तो हम देख रहे हैं कि यह संख्या रिखा है, इस संख्या रिखा में यह, एक, दो, तीन, चार, यह संख्याओं को लेकर समझ्च बनाए जाए, तो इसका इस्पेशल नाव हमने एंड रखा है, आपको जाने, अगर, जीरो भी इसमें ले लिया जाए, तो इसका नाव में डब्लू रखा था, याई, प्लाकर संख्या है, इसके बाद, हमने लिया था Z या I, और Z में आ गया था हमारे पास, जीरो भी था, एक बी था, दो भी था, तीन भी था, साथ मानिस एक बिठाओ मैनस दो बिठाओ मैनस इन तर इधा लिए अनन तक जारा है यह संख्या रेखापर इस समय इतनी कि इसमें एक की तरह विए होंगे जहां एक सोगा पी बटे क्यू जहां कि जीरो नहीं होगा और पी और क्यू दोनों के दोनों कि इसमें को बलाँ करेंगे, का उठो दो नहीं के दिश्elle कृते हैं तो फिर वो की बिन्दु को बता को छोड़कर, और जिसमें संक्या को बिन्दी नाम से जानते हैं आपको चैसी भी संख्या होती है जो परिवय संख्या के रूप में प्रिकट नहीं हो सकती है यानि हम उन्हें P बटे Q से रूप में नहीं लिख सकते हैं उन्हें T जाते हैं T में X की तरह विया होंगी जहां X जो है बिलॉंग नहीं करेगा Q को इस परिवय संख्या रूप सब्सक्राइब नहीं हो सकते हैं इन दोनों के बीच में क्रोन संख्यां करले संख्यां करया 5,020 Diesel 2,2,5 0001 7,3,4 ,2,3 पूंद school में बहुत सारी संख्याइं confirmed integrity से थे करते हैं एक बहुत करते हैं एक बढ़ का हम कैते हैं पर राप का हम करते है इस पूरिय संख्या रिखा को कि पारी में हो चाहे परी में हो चाहे पौरण संख्या हो चाहे प्राकर संख्या उन्हीं से हो आइं आ कि इन्हें लिखते हैं आर्षए यानी अब आप से एक प्रेश्ट करता हूं कि क्या वास्थ्ट रूप में लिखा यह सकता है जैसे मैंने आपको एक्जाम्बल दिया ऐसा करिए आपकी एक्स का मान जीरो से बड़ा है और दो से चुटा है और एक्स यह हैं यह आपके पास एक सेट है इस सेट के जितने भी अव्यव हैं आप इनका रूष्टर रूप लिख दीजिए तो रूष्टर रूप कैसे लिखेंगे वही आप कहेंगे जीरो से बड़ा 0.1 0.11 0.1112 ऐसे करते करते तो आप पूरे जिंदी बीच जाएगी आप संख्यां लिखते रहेंगे लेकिन हल पर नहीं पहुंच पाइंगे यानि जो बास्तर संख्या हैं उनको रूष्टर रूप कि अब इसको लिखने के लिए अब इसके भी उप्समुच्च अगर हमें लिखने तो इसके लिए हमें एक लिखने के तरीके परविचार करना पड़ेगा जो तरीका है अंत्राओ अब यह अंतराज शर्प क्या है इसको समझे उसको समझने से पहले हम देख लेते हैं कि कौन किसका हुप समुच्छे है यहां पर हम देख रहे हैं कि सारे के सारे रैच्छोल नंबर में प्राकर संख्याओं का नर्माण हुआ है वह पूर संख्या उसे उसा है, यानि फ्राकर संख्या जो है, वो सबसेट हैं वो सब उचे हैं, मैं रहना हों कि Z के अंदर जितने भी संख्या हैं, उन सब का जो निर्माण इन संख्याओं में से लेकर N और W का निर्माण हो है, यानि N जो है, वो सबसेट है Z का, और W भी सबसेट है Z का, इन सब के बटे में एक लिख दीजिए, तो यह परी में बन जाएंगे, तो पूर्णाग जो है, वो Q, यानि परी में संख्या हैं, परी में संख्याओं में एक भी होगा, एक को एक बटा एक लिखे, दो को दो बटा एक लिखे, पी बटे Q की फर्म आ जाएंगे, यानि इस Q के अंदर यह Z भी होगा, यानि Z का, अगर हमें दूसरे सब्दों में क जो संख्या हैं उनको लेकर हुआ है, यानि Z जो है, वो सबसेट हो जाएगा, उप समुच्चे हो जाएगा, अब Q और T दोनों आपस को कोई संब्द यही क्योंकि T वो है, जो Q नहीं है, तो Q और T दोनों को अगर मिला दिया जाए, तो वास्तिवी संख्या में जाए, यान Q भी सबसेट है, R का R मतलब रियल नंबर, सैट अफ रियल नंबर, जितनी की दुनिया की सारी संख्या हैं हो गई, उन सब को आपस्तिवी संख्या में जाए, और T इसको और डिटिल में लिखू, तो मैं कहूंगा कि प्राकर संख्या उप समुच्च्च्च्च्च्च्च् Q का और Q संख्या है, R का, और हब आप जो Komplex Sum पी संख्या पढ़ेंगे, कम्प्लेक्स नंबर, उसमें और वह बढ़ें जोटें, अभी तक आप इसी पर फोकस करें, कमप्टिशन में काफिर पूच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् हम यह इस्तिती मान के चलते हैं कि X का मान A से बड़ा है और B से छोटा है अब आप इने संच्छा भी ले सकते हैं तीनो चार, तीनो चार के बीच में X का मान है तो X के ऐसे मान तो करोड़ों हो सकते हैं तब जब X विलॉंग करता है आई और यह मैंने एक समुच्च निर्माण विधी के रूप में एक समुच्च का निर्माण आपको कर लिए यह एक समुच्च्च है इसमें X के तनाविया में X रियल नम्बर यानि वास्तिम संख्या है और X का मान A से B के बीच में इसको लिखने के लिए आप रिया से रोश्टर का सवाल ही नियुकता, इसके लिए हमें इजाद की गई, उसका नामना कर्या इंट्रल, कैसे हैं लिखिए। A से ग्रेटर है, X और B से छोटा है, तो हम इसे इस रूप में लिख सकते हैं। यह bracket लगाई इस bracket को हम कहते है, Small bracket चानते हैं। यहां छोटी संक्या लिखे और यहां बढ़ी संखे, X है इस लिखने का एक तरेका होता है ये बता ह्या है कि आइसी संख्य है जो A से बड़ी हैं। और B से छोटी है लेकिन उसमें A और B को अब वजित किया गया है। A और B को नहीं लिया गया है। क्योंकि हां भी इसने यह बता आया है कि A से बड़ा B से छोटा A اور B नहीं है। दूसरा देखने हैं। अगर ये स्थितिय हम लेने, A से बड़ी है, B से छोटी है, लेकिन A और B के बराबर भी X का मान हो सकता है, तो लिखने का तरीका यह होगा, X बराउंकों इस वाँ बड़ी दाने जाता है, अब आप समझे रहे होगे, बड़ी ब्रैकेट का मतलब है, कि इन्हें हम अंतरविस कर लेंगे, अंतरविस मेंज इंक्लूड कर लेंगे, इंक्लूड करने का मतलब है, कि एक पुर लगाएं नहीं, A का मान X के बरावर भी हो सकता है, तो ये भी एक तरह से रोस्टर मेतट के अलावा, एक दूसरा मेतट है, जो बासरी संख्याओं को लि इसे भी लिख सकते हैं, अब B के बरावर हो सकता है, लेकित एक बरावर नियुक्त है, यानि X बिलांग करेगा, A और जिसके बरावर हो से आप बड़े प्रैक्ट से दिखा दिखा दिश्गे, एक अंतरविस थे है, और एक अपवर जित है, आप ऐसे भी दिखा सकते हैं य ये संख्या रिखा रहे हैं ये 0 है ये 1 हैए 2 १ा मुझे बाद चाहिए यह गूला है यह बतारा ही 1 के वराबर एकस कामाद नहीं है और डार्क वाले यह बतारा ही 1 के बडाबर है और इसतरुकत से मैंने ये डार्क हद थूट कहдаं हो केंवल यह भाल जो है वह मुझे दिखाना है इंटरवल के रूप तो यह कैसे होगा X जो है वह एक से बड़ा है लेकिन X दो से छोटा है और दो के बराबर है तो इंटरवल फ़र्म में कैसे लिखेंगे X belong to interval form भी एक तरह से रोस्तर form की तरह ही एक समुच्चे का इंग रूप है तो क्योंकि एक के बराबर नहीं है छोटी से एक है बड़ी दो है अब क्योंकि एक के बराबर नहीं है इसमिए में छोटी ब्रैकेट लगाऊँगा और दो के बराबर है इसमिए में आपर बड़ी राइक एक ए लिखने का तरीखा है अंतराल आरके उसमुच्चे करें और ये जितने आविसमुच्चे आते है ये सब उसमुच्चे होते है आरके क्योंकि संक्या रहते हैं तो माल वह लिए 6 तक दिखाना है 6 ita नहीं है और जिसको कैसे दिखाए जाएगा? X belong to 2, 6, दो include a बड़ा bracket, यह include नहीं है, छोटा bracket, और यह किसका subset होगा? R का, यह किसका भागा? पूरे नमबर लेग गएगा. तो इस तरह से, आप समझ सकते हैं, अंतराल को इसका काफी महत्र है, कैलकुलस में और फिजिक्स में इसका बहुत ज्यादा प्रियोग होता है, आप इसको बार-बार पढ़ें, समझें, किताब में आप पेज नमबर 1313, पेज नमबर 13 पे आप देखें, इसके वारे मिस्तार से बताया है, एक-एक शब्द पढ़ें, कोई शंका, कोई समस्या है, तो उसके निवाराण के नहीं, आप अपने संबंदे सिख्षा या हमारे स्पुरेंट हैं, तो आप हमसे संपक कर सकते हैं, और वाट्सब पर आप चाहें, तो इस नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं, 9457-313198, यह वाट्सब नमबर हैं, इस पर आप अपनी समस्या अभ्यश सकते हैं, जिसका समधान हम आपको उबलक करवा दे, मैंने,